Hello and welcome to Desi Pataka मैं हूँ आराधना आपके साथ। बिग बॉस के घर में फाइनली अंकिता लोखंडे ने ये बता ही दिया कि क्यों इतनी प्रॉब्लम है अंकिता से ऐश्वर्या को। क्यों इतनी इनसिक्योर है ऐश्वर्या अंकिता से। क्या है पूरी खबर और क्या बताया है अंकिता ने, चलिए आपको बताऊँगी। लेकिन उससे पहले आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा दें। देखिए दोस्तों, बिग बॉस के घर के अंदर ऐश्वर्या जो कि बहुत ही ज्यादा इनसिक्योर नजर आती हैं अंकिता से, जलकुकड़ी सी लगती हैं, चिड़कियां सी लगती हैं। आज फाइनली अंकिता ने बैठ के रिंकू जी को ये बताया कि इतनी प्रॉब्लम क्यों है उसको। रिंकू जी ने बोला कि अंकिता एक बात बताओ, इस ऐश्वर्या को तुमसे इतनी दिक्कत क्यों है? कल तुम्हारी जब नील से भी लड़ाई हो रही थी तो फिजूल में बीच में घुस रही थी। तो अंकिता ने कहा हाँ मैंने उसको बोला भी था रिंकू जी कल कि मेरी देख अभी नील से दिक्कत है, तू excuse me I am sorry, हाँ तू बीच में मत पड़, मेरे को तुझसे कोई इशू नहीं है। तो यहाँ पर अंकिता ने बताया कि एक्चुअली हम लोग एक शो कर रहे थे पहले, स्टार प्लस का वो रियलिटी शो था और उसमें ये दोनों स्टार प्लस के सुपरहिट शो के लीड कपल्स थे, पर जीत गए मैं और विक्की। और इस चीज से इन दोनों को बहुत प्रॉब्लम हुई और उन्होंने कहा कि स्टार प्लस ने जानबूझकर इनको हरा दिया, जिससे कोई ये ना कहे कि वो लोग बायस थे और उन्होंने अपने ही कपल को, अपने ही शो के हिट कपल को जिताया। और इनको वहां भी ऐश्वर्या मुझसे कटी कटी रहती थी, पर नील बात कर लेता था विक्की से। और उसके बाद हम तीन चार बार पार्टीज में मिले हैं किसी कॉमन फ्रेंड के थ्रू, बट that's it. इस घर में जब हम आए तो हमारी कोई बातचीत नहीं हुई। जब आए तो हमें लगा कि शायद हम लोग जल जलब कर पाएंगे, साथ में ऑलरेडी काम कर चुके थे। बट मुझे ऐश्वर्या से हमेशा ना एक अजीब वाइब्स आई और मैंने उसको बोला भी कि तू मुझे ऐसा लगता है जैसे तू तुझे कोई प्रॉब्लम है मुझसे, कुछ है तो तू मुझे बता दे। मैंने उसके मुंह पे भी बोला था कि तू इनसिक्योर है मुझसे। तो यहाँ पर मुनव्वर बैठा हुआ था, कह रहा देखो देखो जब चुगली करती है तो कितने मजे लेकर करती है ना, इनके चेहरे पर आता है। अंकिता कहती है नहीं नहीं मैं चुगली नहीं कर रही हूँ, मैं बता रही हूँ, और ये चीज मैं उसके मुंह पर भी बोल चुकी हूँ, और हाँ मैं मजे लेकर ही बता रही हूँ ना यार <clears throat> कि she is insecure of me. Munawwar हंसने लगा। लेकिन दोस्तों एक बात तो है, ऐश्वर्या को सच में इशू तो है कोई बड़े वाला, क्योंकि अंकिता ने उसके बाद ये भी कहा कि जिस तरीके से वो लड़ती है, आपको नहीं लगता उसका एग्रेशन बहुत अजीब सा होता है? चलो हमसे तो लड़ती है लड़ती है, तू चल तू निकल करके, वो तो अपने पति से भी वैसे ही लड़ती है, नील से भी वैसे ही लड़ती है। वेल, आप क्या कहेंगे इस बात पे? कमेंट्स में आप जरूर लिखकर बताएं। वीडियो को लाइक और शेयर करना आप ना भूलें।